स्कार दोस्तों पूनम की जटपट्र सोई में आपका स्वागत है आज मैं आप लोगों को करीपत्ता का चट्नी बनाना सिखाऊंगी करीपत्ता का चट्नी बनाना बिल्कुल ही आसान है और ये काफी स्वास्त के लिए अच्छा है करीपत्ता खाना सेहत के लिए बहुत ही फा यह देखिए मैंने करी पत्ता को तोड़ लिया है और अब मैं किचन की ओर बढ़ती हूं और चट्नी बनाने की तैयारी करती हूं मैं करी पत्ता का चट्नी बनाना शुरू करती हूं लेकिन मैं करी पत्ता में इसकी चट्नी में में मूली और तामाटर को मिलाँंगे इसके związी मैंने 1 पत्तों को लिया है और अच्छी तरह से ढूर साफ कर लिया है एक मिडियम साइज का टरमाटेट लिया है रीड्टेबल स्पूर मैंने लहसुन को लिया है और इसлекह से काट लिया है सावर एक बड़े साइज का मैंने हमुली को लिया और इस Laurie से काट लिया है एक हरी मिर्च आप जितना तीखा खाना चाहती है आप उतना उसी हिसाब से आप हरी मिर्च को ले सकती है और एक निम्बू को लिया है नमक स्वादानु साब और मैंने सर्सो का तेल 1.5 टेबल स्पून लिया है तो चलिए चट्टी बडाना शुरू करते हैं इसके लिए सबस इसके बाद मैं मूली को इस तरह से डाल दूगी हरी मिर्च को इस तरह से डाल दूगी और टामाटर को इस तरह से में तोड़कर इस तरह से हांसे इस तरह से डाल दूगी और लहसम को डालोंगी और अब मैं इसे मिक्सी में पीस लोंगी देखिए मैंने इसे मिक्सी में अच्छी तरह से पीस लिया और अबना इसे प्याले में अस्तर से निकाल रही है अब मैं इसमें 1.5 ती इस्पून के लगबग मैं इसमें नमक डाल रही हूं और यह 1.5 तेबिल इस्पून हमारा सर्सो का तेल है यह तेल मैंने इसमें डाल दिया और अब मैं इसमें नीम्बू को इस तरह से निचोर दूंगी यह देखिए इस तरह से आप जितना खट्टा खाना चाहती है उसी हिसाब से नीम्बू को डालें मैं एक नीम्बू को इस तरह से निचोर कर इसमें डाल रही हूं यह देखिए इस तरह से यह देखिए दोस्तों हमारा करी पत्ता मुली और टमाटर का चटनी बनकर बिल्कुल तैयार है दोस्तों इसे आप जरूर बनाएं खाएं और हमें बताएं कि आपको यह चटनी कैसी लगी यदि आपको अच्छी लगी हो तो आप इसे जरूर लाइक करें और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें थांक्स फर वाचिंग मैं विडियो